Govind बोलो हरि गोपाल बोलो, गोविंद बोलो हरि गोपाल बोलो, राधा रमन हरि गोपाल बोलो, राधा रमन हरि गोपाल बोलो, गोविंद बोलो हरि गोपाल बोलो, राधा रमन हरि गोपाल बोलो। कृष्ण जन्माष्टमी हिंदुओं का एक प्रसिद्ध त्यौहार है। यह त्यौहार हिंदू कैलेंडर के अनुसार भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी को मनाया जाता है। इसे भगवान श्री कृष्ण के जन्मदिन के रूप में मनाते हैं। जन्माष्टमी को गोकुलाष्टमी, कृष्णाष्टमी, श्री जयंती के नाम से भी जाना जाता है। महाराष्ट्र में जन्माष्टमी दही हांडी के लिए विख्यात है। भगवान कृष्ण को भगवान विष्णु का सबसे शक्तिशाली अवतार माना जाता है। उन्होंने धरती पर से राक्षसों के साम्राज्य को खत्म करने के लिए जन्म लिया था। भगवान श्री कृष्ण देवकी और वासुदेव के आठवें संतान थे। श्री कृष्ण का पूरा जीवन हमारे लिए प्रेरणा का स्रोत है। उनके जीवन की हर एक घटना एक महत्वपूर्ण संदेश देती है, चाहे बचपन की रासलीला हो या गीता का ज्ञान या फिर महाभारत का युद्ध। भगवान श्री कृष्ण के जीवन का हर एक पल मानव जाति के लिए एक शिक्षा है। देवकी राजा कंस की बहन थी। कंस को अपनी ताकत का घमंड था। उसकी सोच थी कि लोगों को भगवान की जगह उसकी पूजा करनी चाहिए। उस उन्होंने निर्दोष लोगों को बेरहमी से मारना शुरू कर दिया। जो उसका सम्मान करने से इनकार करते थे, उसका अत्याचार दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा था। वसुदेव नवविवाहित देवकी और कंस के साथ गोकुल जा रहे थे। तभी एक आकाशवाणी हुई कि कंस, जिस बहन को इतने प्यार से तू लेकर जा रहा है, उसके गर्भ का आठवां पुत्र तेरा काल होगा। जैसे ही उसने आकाशवाणी सुनी, उसने अपने सैनिकों को अपनी बहन देवकी और उसके पति वासुदेव को कारागार में रखने के लिए आदेश दिया। इसके बाद कंस ने एक के बाद वासु वासुदेव और देवकी के सात बच्चों को मार दिया। भाद्र मास की आधी रात को रोहिणी नक्षत्र में शंख चक्र गदाधारी भगवान श्री कृष्ण ने जन्म लिया। उनके जन्म के समय उस कारागार की छटा भी स्वर्ग जैसी हो गई, जहां वसुदेव और देवकी बंद थे। नारायण की यह लीला देखकर देवकी और वसुदेव अभिभूत हो गए। उसके बाद श्री कृष्ण ने वसुदेव को निर्देश दिए और बाल रूप में आ गए।
इसके बाद कारागार में अद्भुत घटनाएं हुई। वसुदेव की हथकड़ियाँ खुल गई, सारे द्वारपाल सो गए। वसुदेव कृष्ण को उठाकर वृंदावन की ओर चल दिए। रास्ते में यमुना नदी पड़ती थी, वो भी भादों की उफनती यमुना। वसुदेव यमुना पार कर, कर रहे थे। माँ यमुना कृष्ण के चरण छूने के लिए मचल उठी। वसुदेव टोकरी को जितना ऊपर उठाते, यमुना उतना ही ऊपर आती जाती। एक वक्त ऐसा आया जब वसुदेव के सर के ऊपर तक यमुना का जल स्तर बढ़ गया। इसके बाद श्री कृष्ण ने अपना पैर नीचे लटका दिया और यमुना चरण छूकर सिमट गई। आधी रात के अगले पहर वसुदेव महाराज नंद के घर पहुँचे और उनकी नवजात बच्ची को उठाकर उनकी जगह कृष्ण को रख दिया और वापस चले आए। वापस आकर कारागार का सारा दृश्य फिर पहले जैसा हो गया। नंद बाबा और माँ यशोदा ने ही <clears throat> भगवान श्री कृष्ण का पालन पोषण किया। कृष्ण ने कंस को मौत के घाट उतारा। उसके बाद बारी कंस वध की थी। कंस ने लाख बचने की कोशिश की, लेकिन अंत में आकाशवाणी सच साबित हुई और कंस कृष्ण के हाथों मारा गया।